जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि को कजरी तीज का व्रत रखा जाता है। कजरी तीज सावन माह में पड़ने वाली हरियाली तीज की तरह ही मनाई जाती है। कजरी तीज का व्रत हरियाली तीज के पंद्रह दिन बाद मनाया जाता है। कजरी तीज को बूढ़ी तीज, सातुड़ी तीज या कजली तीज के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं अपने पति की दीर्घायु और सुखद वैवाहिक जीवन के लिए निर्जला व्रत करती हैं। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताएंगे कि साल 2022 में कजरी तीज का व्रत कब रखा जाएगा और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और इस दिन चंद्रोदय का सही समय क्या है। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि कजरी तीज का व्रत पारण किस समय किया जाएगा और इसकी संपूर्ण पूजा विधि क्या है। साथ ही मैं आपको कजरी तीज व्रत के जरूरी नियम भी बताऊंगी। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में कजरी तीज के व्रत का विशेष महत्व है। कजरी तीज रक्षाबंधन के तीन दिन बाद और कृष्ण जन्माष्टमी के पाँच दिन पहले मनाई जाती है। इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती जी की पूजा की जाती है। कुछ जगहों पर कजरी तीज के दिन महिलाएं नीम के पेड़ की भी पूजा करती हैं, जिन्हें नीमड़ी माता कहते हैं। हालांकि कजरी तीज का व्रत कुंवारी लड़कियां भी रखती हैं मनचाहे वर की प्राप्ति के लिए। दोस्तों, सुहागिन महिलाओं को कजरी तीज के दिन सोलह श्रृंगार जरूर करना चाहिए। इस दिन महिलाएं जौ, गेहूं, चने और चावल के तरह-तरह के पकवान बनाती हैं। इसके अलावा इस दिन आटे की सात लोइयां बनाकर घी, मेवा, गुड़ रखकर गाय को खिलाया जाता है। इस दिन महिलाएं हरियाली तीज की तरह ही झूला झूलती हैं और गाना गाती हैं। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि इस व्रत को सबसे पहले माता पार्वती जी ने भगवान शंकर को पति के रूप में पाने के लिए किया था, इसीलिए सुहागिन महिलाओं के लिए इस व्रत का खास महत्व है। चलिए अब जानते हैं कि साल 2022 में कजरी तीज का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि तृतीया तिथि की शुरुआत 14 अगस्त 2022 की प्रातःकाल बारह बजकर तिरपन मिनट पर हो रही है और तृतीया तिथि की समाप्ति 14 अगस्त 2022 की रात को दस बजकर पैंतीस मिनट पर हो जाएगी। तो उदया तिथि के हिसाब से कजरी तीज का व्रत 14 अगस्त 2022 दिन रविवार को ही रखा जाएगा और इस दिन चंद्रोदय का समय रात आठ बजकर चौवन मिनट पर रहेगा। और बात करें पूजा के शुभ मुहूर्त की, तो इस दिन अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक रहेगा। और इस दिन विजय मुहूर्त दोपहर दो बजकर अड़तीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर तीस मिनट तक रहेगा। और जो लोग प्रदोष काल में पूजा करते हैं तो उनके लिए पूजा का शुभ मुहूर्त शाम सात बजकर दो मिनट से लेकर रात आठ बजकर छः मिनट तक रहेगा। दोस्तों, इस साल कजरी तीज के पर्व पर सुकर्मा योग और सर्वार्थ सिद्धि योग भी रहेगा। इस दिन सुकर्मा योग की शुरुआत सुबह से लेकर देर रात एक बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगी। वहीं सर्वार्थ सिद्धि योग भी रात नौ बजकर छप्पन मिनट से लेकर अगले दिन सुबह पाँच बजकर पचास मिनट तक रहेगा। ये दोनों योग ही पूजा पाठ के लिहाज से बेहद ही शुभ माने जाते हैं। और बात करें व्रत पारण की, तो आपको बता दें कि कजरी तीज के व्रत का पारण चंद्रोदय होने के बाद चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही किया जाता है। तो इस दिन चंद्रोदय रात आठ बजकर चौवन मिनट पर होगा। तो कजरी तीज के व्रत का पारण 14 अगस्त की रात को आठ बजकर चौवन मिनट के बाद ही किया जाएगा। चलिए अब जानते हैं कि कजरी तीज के व्रत के नियम क्या हैं। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार इस व्रत को महिलाओं को पूरे दिन निर्जला व्रत रखकर जब चंद्रोदय हो जाए तो उसके बाद चंद्रमा की पूजा और अर्घ देने के बाद ही व्रत को खोलना चाहिए। अगला नियम है कि कजरी तीज का व्रत करने वाली महिलाओं को पूरा दिन पूरी श्रद्धा के साथ इस व्रत को करना चाहिए। इस दिन उन्हें क्रोध नहीं करना चाहिए। कजरी तीज के दिन किसी दूसरे की बुराई नहीं करनी चाहिए, खासकर किसी अन्य सुहागिन महिला की। इसके अलावा इस दिन व्रती महिला को बड़े बूढ़ों का अपमान भी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, वैसे तो कजरी तीज का व्रत निर्जला रखा जाता है, लेकिन अगर कोई महिला गर्भवती है तो वह फलाहार करके भी इस व्रत को कर सकती है। दोस्तों, इसके अलावा आपको बता दूं कि यदि किसी कारणवश चांद का उदय ना हो, यानी चंद्रमा दिखाई ना दे, बादल हो, तो आप रात में चंद्रोदय का समय निकलने के बाद आसमान की ओर देखकर चंद्रमा को अर्घ देकर अपना व्रत खोल सकती हैं। इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों, तीज के व्रत में सुहागिन महिलाओं को 16 श्रृंगार जरूर करना चाहिए। आप पूजा के समय नई नवेली दुल्हन की तरह श्रृंगार अवश्य करें। इसके अलावा कजरी तीज के व्रत में सास और किसी अन्य सुहागन महिला को सुहाग की पिटारी यानी कि श्रृंगार का सामान देना बेहद ही शुभ माना जाता है।
और यदि आप व्रत का उद्यापन कर लेती हैं और पुनः आप निर्जला व्रत नहीं कर पाती हैं तो आप इस व्रत को फलाहार करने का संकल्प लेकर भी इस व्रत को दोबारा शुरू कर सकती हैं। इस बात का भी आप ध्यान रखें। चलिए अब जानते हैं कि कजरी तीज की पूजा विधि क्या है। तो दोस्तों, कजरी तीज के दिन व्रती महिला को प्रातःकाल जल्दी उठकर घर की साफ सफाई करनी चाहिए। इसके बाद स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें, फिर आप व्रत का संकल्प लें। दोस्तों, इस दिन मिट्टी व बालू रेत के शिव पार्वती और गणेश जी की मूर्ति बनाकर विधिवत पूजा की जाती है। आप लकड़ी की चौकी पर लाल या पीले रंग का वस्त्र बिछाकर भगवान की प्रतिमा स्थापित करें और इनकी विधिवत पूजा करें। सर्वप्रथम आप गणेश जी की पूजा करें और भगवान शिव जी को बेलपत्र, गंगा जल, पंचामृत से अभिषेक कराएं। धतूरा, भांग, मदार का फूल आदि अर्पित करें और माता गौरा जी को सिंदूर और श्रृंगार की सामग्री भेंट करें। भोग प्रसाद में आप पूड़ी, पुए, सत्तू और सत्तू से बने हुए पकवान और फल आदि अर्पित करें। धूप दीप जलाएं और कजरी तीज की व्रत कथा सुनें। दोस्तों, इस दिन कई जगह नीमड़ी माता की पूजा का विधान है। इसके लिए सबसे पहले मिट्टी या गोबर से एक तालाब की आकृति बनाई जाती है। तालाब को अच्छे से बनाया जाता है ताकि इसमें पानी लीक ना हो। फिर इस तालाब में जल और दूध डाला जाता है। अब तालाब के एक किनारे मध्य में नीम की डाली लगाई जाती है और उसके ऊपर लाल रंग की ओढ़नी उड़ाई जाती है। अब आप कलश की स्थापना करें। कलश के मुख में मौली बांध लें और कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह बना लें और कलश में कुमकुम, चावल के साथ सत्तू, गुड़ भी चढ़ाएं। साथ ही एक सिक्का भी चढ़ा दें। इसके बाद नीमड़ी माता की विधिवत पूजा करें। चावल, सत्तू, गुड़, सिक्का और फल आदि अर्पित करें। धूप दीप जलाएं। इसके बाद विवाहित महिलाओं को तालाब के पास कुमकुम, मेहंदी, काजल की सात बिंदियां लगानी होती हैं। वहीं कुंवारी लड़कियों को ये बिंदी सोलह बार लगानी होती हैं। अब आप इसके बाद नीमड़ी माता की कथा सुने, साथ ही सातुड़ी तीज की कथा सुने। कथा को सुनने के बाद महिलाओं को तालाब में सभी चीज़ों का प्रतिबिंब देखना चाहिए, जैसे सत्तू, फल, सिक्का, ओढ़नी आदि, जो भी आपने तीज माता को चढ़ाया हो। इसके बाद जब चंद्रोदय हो जाए तो चंद्रमा को अर्घ अवश्य दें। आप अपने हाथ में गेहूं और चांदी की अंगूठी लेकर चंद्रमा को अर्घ दें और उसी स्थान में खड़े होकर परिक्रमा करें। इसके बाद सास को बायना अवश्य दें और उनके पैर छुएं। तत्पश्चात सत्तू खाकर ही आप अपने व्रत का पारण करें। तो इस तरह से कजरी तीज की पूजा की जाती है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।